हलो अबरीवर्ण हलो अबरीवर्ण कैसे हैं आप लोग आज चुके क्लास में चंजन पीडियो पटेज एप नहीं कर पाई लेकिन उस पर मैंने टेलिग्राम पर डाल दिया था कंचन I am fine what about you dear कल की क्लास कैसी लगी थे आप लोग को डियाई की ए सोरी डाइस की इनोक्री हमारबा इनोक्री हमारबा हाँ इनोक्री हमारबा अभी नहां कर देंग सिर्ट कई जीत बाकी है कई हार बाकी है कई जीत बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिन्दगी का शार बाकी है यहां से चले हैं नई मंजिल के लिए यह तो एक पन्ना था अभी तो पूरी किताब बाकी है कई जीत बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिन्दगी का सार बाकी है यहां से चले है नई मंजिल के लिए यह तो एक पन्ना है अभी तो पूरी पूरी किताब बाकी है वो जुबल पांचाल सॉल कर देंगे अभी इसकी पाद जो चैप्टर पढ़ाएंगी वो नंबर स्रीज ही होगा आपका कोशन वहीं उडा दिया करेंगे ठीक है तो जो हमने कल पढ़ाया था आपको डाइस में कोई दिक्कत हुई टेलिग्राम पर पीडिया भी पहुँच गई थी आपने कोशन सॉल करे होंगे और आपको सब समझ में आया होगा बोलो या सुनू कैसी लगी थी कल की जड़ी बूटी आप लोग को हाँ बादिशोरी दिल्ली गुड़वाव में बताइए कल की जड़ी बूटी कैसी लगी थी आप लोग को अच्छा सोई था हाँ गड़ित की क्लास करेंगे बिट्टू कल खुस्बू आज डाल देंगे बिहार में तो आकाल पढ़ रहा है पानी का अवाज आत तो नहीं वही सबको वाज आ रही है हम मैद पढ़ाएंगे तो आप लोग फिदा हो जाओगे पागल हो जाओगे पागल हो जाओगे फिदा हो जाओगे मैद पढ़ादी दो चलो पडोसी कभी अपोजिट नहीं हो सकता और अपोजिट कभी भी पडोसी नहीं हो सकता हम लोग पागल होना चाहते हैं सर पर हम भी पागल करना चाहते हैं चलो करते हैं आपको पागल आज अज नहीं आज टाइम बताएंगे मैद क्लास कभ होगी चलो क्या आप लोग को उपने डाइस भी समझ में आ गया था और जड़ी बूती भी समझ में आ गय थी ऑपने डाइस भी समझ में आ गय थीि अ reporting दाण्यागे दिए अब आते हैं पासे के कुछ और रूप आपको दिखाते हैं, पासा, दो परकार का पासा होता है, यह आखरी क्लास है पासे की आज, दो क्लास से पासा खतम करा, यानि एक कल की क्लास हो गई और एक आज आखरी, हम बताएं भारती अभी बताते हैं, आज यह आखरी क्लास समझो आज ये खतम हो जाएगा कोई कोशन बचे कर नहीं है अब आप से यह होगा है दो तरह के पासे होते हैं एक होता है इस्टेंडर्ड और एक होता है जनरल इस्टेंडर्ड पासे को हिंदी में कहते हैं मानक पासा और जनरल जो डाइस होती है उसको साधरन पासा कहते है ठीक है स तरवारी खातुन सधर्ण पासा कहते हैं हम आपको तरीके सिखाते हैं जो जिन्दगी में कभी भूल ना पाओ आई याद कुछ नहीं कराएंगे सिर्फ सिखा देंगे हमने आपको कोडिंडिकोडिंग पढ़ाया था तो अब आपका काम है हमको तो जी की अलफाबेट पोजी कितनी होती है अब बहुत क्लास ले लिए बटाज अब साथ होता है अच्छा एक चीज और बताओ जनरल में कितने अक्छा टोटल लिखे गए हैं इस शब्द में टोटल कितने अक्छा लिखे हुए हैं आईसी चीज़ सिखाएंगे आप भूल नहीं पाओगे जिन्दगी में आप कभी नहीं भूल पाओगे कोगसर आप क्या example देतो यार हम तो सोच नहीं पाते हैं total 7 लट एक दो तीन चार बाँच चाह साथ total जो letter है total 7 आ रहा है बस यही बात यहां से चुरा लेनी हैं total 7 आ रहा है total 7 आ रहा है अच्छे एक बात और बताना मेरी बात पर हाँ और ना का जवाब देना सारे बच्चे जो मैं कहूंगा अगर मेरी बात आपको समझ में आए तो हाँ करना बोलना ना करना च्छे total 7 है च्छे total 7 letter है यह हमको दिखाई दे रहे हैं कि ने दे रहे हैं यह हमको साथ दिखाई दे रहें कि दे रहें जो टोटल साथ लेटर है वो हमको दिखाई दे रहें कि दे रहें यह छुपे है यह दिखाई दे रहें कि दे रहें दिखाई दे रहें तो हां बोलो और नहीं दिख रहें तो ना बोलो टोटल साथ दिख रहा है बोलो हाँ और ना टोटल साथ लेटर आप जनरल में देख पा रहे हैं कि ने देख पा रहे हैं हाँ और ना का जवाब दीजे सर देख पा रहे हैं सर अब तो खेल खतम कर दो आओ खेल खतम अगर हम ऐसा कोई भी पासा जहां पर हम साथ देख पाएं साथ अक्षर देख पाएं या साथ सम देख पाएं सम साथ देख पाएं योग साथ देख पाएं ऐसा पासा जहां पर साथ सम दिखाई दे यानि चार लिखाए, तीन लिखाए, दो लिखाए ऐसा पासा जहाँ पर किनी भी दो फलक को जोड़ा जाए उनका योग साथ आ जाए उसी को कहा जाता है जनरल डाइस आईए चार और तीन कितना हो गया? साथ हो गया हो रहा है क्या साथ? ये साथ अगर हो गया देखो चार और दो को जोड़ा तो साथ नहीं हुआ किसी भी एक बार के जोडने पर साथ हो जाएगा उसी dice को हम लोग क्या कहेंगे जनरल dice कहेंगे किनी भी दो फलक को जोड़ा जाए किनी भी दो adjacent phases को जोड़ा जाए वो अगर 7 हो जाए तो उन्ही को General Dice कहते है 7 दिखता है सम दिख रहा होता है क्या होता है हमको दिख रहा होता है 6 लिखा हुआ है 5 लिखा हुआ है 2 लिखा हुआ है यह General Dice है या नहीं Yes और No में जवाब दीजे दीवती रिपीट कर देंगा ये जनरल डाइस है या नहीं नो बच्चे जो बोल रहे हैं उनको मुर्गा बना दूंगा मैं जिन्हों नो बोला है वो मुर्गा बनने की त्यार रहे है पांच प्लस दो कितना होता है किनी भी सम को जोड़ने पर साथ हो जाए वही जनरल डाइस कहलाई जाएगी ठीक है आओ ये तीन लिखा हुआ है ये एक लिखा हुआ है ये छे लिखा हुआ है ये पासा जनरल है या नहीं है किनी भी दो को जोड़ने तो तीन और एक चार तीन और छे नो छे और एक साथ अगर किसी भी दो को जोडने पर साथ आगया तो वो जनरल डाइस है छै पांच और दो ये जनरल डाइस है या नहीं अब एक बच्चा हमारे बिहार की पावन धरती से बैठा होगा उसके दिमाग में गर्मी के दर्मियान एक बात आ रही होगी अगर सर जोडने पर साथ ना आय तो क्या होगा अगर सर कही पर भी जोडा और साथ ना आया उस दर्मियान क्या होगा वो पासा जनरल नहीं होगा इस्टेंडर्ड हो जाएगा वो पासा क्या हो जाएगा जनरल नहीं होगा वो स्टेंडर्ड हो जाएगा अगर उसका सम साथ नहीं होगा कोश्चन यहीं चेंज कर देता हूँ मैं आपके लिए आओ मलो यहाँ पर चार लिखा है यह कैसा डाइस हो गया अब यहाँ चार लिख दिया अब यह डाइस कैसा है स्टेंडर्ड डाइस हो गया आप लोग केवल एक वर्ड लिखा करो स्टेंडर्ड के लिए एस जनरल के लिए जी लिखा करो ज्यादा मेहनत मत करो मेहनत करने का काम मेरा है मेहनत हम करेंगे आप किवल सीखोगे, नौकरी पाओगे, आप सिच्छक, तेश के भावी सिच्छक बनने जा रहे हुआ आप, आपको मेहनत करने के आउशकता यहां नहीं है, अपनी क्लास रूम में होगी, क्लियर है, आईए, एक्जैंपल सेट करते हैं, आपसे पूछते हैं, बदा नभी है पहला कोशन आपकी स्क्रिंग सामने यह रहा, छै, दो और पांच, बदा आईए, यह वाला डाइस जनरल है या स्टेंडर्ड है, ओके कीरती, ओके, इस डाइस जनरल और स्टेंडर्ड, जी फोर जनरल, एस फोर स्टेंडर्ड, जी फोर जनरल और एस फोर स्टेंडर्ड, त तीन दो छे ये जो डाई से बी वाला ये जनरल है कि स्टेंडर्ड है जनरल है कि स्टेंडर्ड है जनरल है कि स्टेंडर्ड है इस्टेंडर्ड है हमें लगता है कि आप मेरी बात सीख चुके हैं हमें लगता है आप मेरी बात सीख चुके हैं आओ अब हम आप से एक बात जांबल लेना चाहूंगा कुछ बच्चे हैं नहीं समझ पाते बिचारे कमजूर हो जाते हैं वो एक और दो और तीन लिखा हुआ है ये कैसा पासा है एक दो और तीन लिखा हुआ एक ऐसा पासा है जन्रल है कि स्टेंडर्ड है सब बच्चे किसी ने गलत जवाब दिया किसी ने गलत जवाब दिया तो समय लेना मुर्गा बना दूँगा चार पांच और छे ये कैसा पासा है जन्र और इस्टेंडर्ड अभी के लास्ट आड़ टेंशन मत आईए आपको अगर याद हूँ मैंने कल की क्लास में एक चीश पढ़ाईती है डाइस में च्छे फेज होते हैं च्छे फलक होते हैं डाइस में च्छे फेजस होते हैं च्छे फलक होते हैं जिसमें से एक बार में तीन हमको दिखते हैं और तीन च्छिपे होते हैं तीन सीन होते हैं और तीन हाइड होते हैं बटा तीन सीन होते हैं और तीन छिपे हुए होते हैं तीन सीन होते हैं और तीन छिपे हुए होते हैं अब अगर हम आपसे कोशन और पूछने लगे हाथ छै दो और पांच ये डाइस कैसा है यह डाइस कैसा, वेरी गूड शुश्मा, यह डाइस कैसा है, जनरल है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर हमको इसका सम साथ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर इसका सम हमको साथ दिख रहा है, यानि जनरल में सम साथ दिखाई देता है, है न, अब फलक का मतलब होता है adjacent बिटा अब phases phase बोल दो phase फलक जब तीन सम तीन दिखती है जो फलक दिख रही है उनका अगर सम साथ होता है दिखाई दी रहा है यानि कि जनरल डाईस होती है हम बता चुके हैं आपको सम साथ क्यों दिखता है जो चिपे हैं जो पासे के पीछे हैं उनका अगर सम साथ होगा तो वो अपोजिट होगे उन्ही का सम साथ होगा भी अगर वो अपोजिट वो स्टेंडर्डाईस होगे तो जब ये स्टेंडर्डाईस होगा जनरल डाईस का सम सामने साथ दिखता है तो standard का हम बताते हैं सुईटी अभी जवाब मिला कि नहीं मिला किस बात का जवाब बेटा सुईटी कहां से जवाब मिलना था standard का जो sum होगा वो पीछे sum 7 होता है कैसे अगर ये dice standard है बेटा तो 2 का जो sum होगा यानि 2 का जो opposite होगा वो 7 होने के लिए कितना होगा total 7 होना तो 5 होना पड़ेगा total 7 करना है एक की बात करें एक का पीछे क्या लिखा होगा 7 करने के लिए 6 लिखा होगा 3 के पीछे क्या लिखा होगा sum करने के लिए 4 लिखा होगा और वो opposite होने ही clear हमें एक बात सौजह में अगर जनरल डाइस में सामने दिखर अगया सम्व साथ किनी भी तीन फलक को जोड़ने पर सामने साथ दिख गया तो वो जनरल है नहीं दिखा तो प्ससे gi цент होता है पीछे पीछे क्या हता है पीछे पीछे होता है पॉइंट के लिए रहे है आईए एक्जामपल लेते हैं यह लिखा है तीन यह लिखा है एक और यह लिखा है पाँच इस डाइस में हमको बताईए इस वाले पासे में एक का अपोजिट क्या होगा वाच इस डापोजिट अपोजिट अफ वन वाच इस डापोजिट अफ वन वन का अपोजिट क्या होगा वाच इस डापोजिट अफ वन इस पासे में एक का अपोजिट क्या होगा दो का अपोजिट क्या होगा इस पासे में दो का अपोजिट क्या होगा वाच इस डापोजि फलक पर चार लिखा पांच लिखाओगा चार का पोजिट क्या होगा चार का पोजिट क्या होगा वोट इस आपोजिट अफ फोर वोट इस दा अपोजिट अफ फोर फोर का पोजिट क्या होगा वाट इस दा अपोजिट अफ फोर क्लियर है यहां तक का पॉइंट क्लियर हो गया एक और कोशन ले लो जब तक पेट ना भर जाए तब तक कूछते रहे न उससे कि सर पेट नहीं भर आपी तक यह कोशन लिखा है यहां पर तीन का अपोजिट क्या होगा तीन का अपोजिट क्या होगा सर यह पासा छे और दो आठ हुआ दो और चार छे हुआ छे और चार दस हुआ यह जनरल डाइस तो है नहीं यह डाइस स्टेंडर्ड है स्टेंडर्ड का मतलब तो अपोजिट फलक का समसाथ होता है तीन का अपोजिट चार होगा एक का पोजिट छे होगा दो का पोजिट पांच होगा क्योंकि इन दोनों का समसर हमको क्या चाहिए साथ चाहिए बोलो भई यह सुननो अब हमको एक बात बहुत प्यार से समझ में आई क्या समझ में आई एक का पोजिट छे यहां पर भी है एक का पो जो छह यहां पर भी है तीन का चार यहां पर भी है दो का पाँच यहां पर भी यानि कोश्चन कोई भी हो आंसर तो एक ही आ रहा है अब हम पूरी बात समझ चुके हैं आओ आओ जैसे लिखा है एक दो और तीन जब कभी भी डाइस स्टेंडर्ड होगा बेटा जब कभी भी डाइस स्टेंडर्ड होगा क्यानि कि मानक पासा होगा वहां पर क्या होगा एक का अपोजिट हमेशा च्छे होगा दो का अपोजिट हमेशा पाँच होगा तीन का अपोजिट हमेशा चार होगा ये दोनों एक दूसरे के opposite numbers हैं क्या हैं ये opposite लिख दिया हमने क्या लिख दिया opposite है ये ठीक है तोटल जो sum आना चाहिए हर जगे 7 आना चाहिए तो ये standardized का खेल था point clear है clear है बिटा standard की कहानी ही हो गई यहां तक की बात clear है standard का हमें standardized को पहचानना भी आ गया और उसका opposite निकालना भी आ गया इस दोनों चीज हमने standardized में सीख ली अब एक चीज अभी बाकी है समझाना क्या आओ general dice को पहचानना हमको आ गया है कि नहीं आ गया yes और no का जवाब दीजी क्या हम general dice सदरन पासे को पहचान सकते हैं या नहीं yes और no पहचान सकते हैं जिसका sum 7 दिख जा कि नहीं भी दो पडोसी फलक का sum 7 हो जाएगा वो general dice के लाएगे उडी बाबा कौनसे बाबा उडी बाबा 4 यह general dice है इसका opposite क्या होगा इसका opposite क्या होगा तो 5 2 और 4 यह आपस में पडोसी हैं इनका opposite वही होगा जो इनके पीछे लिखा गया है 1, 3, 6 यह इनके opposite हो इनका opposite fix नहीं होगा general dice का opposite fix नहीं होता है ठीक है general debate train में यात्रा करो बिहार की तरफ जा रही train में general debate में जो सवारी करते हैं वह आपस में कभी लड़ते नहीं है क्योंकि वह भाई बंदू होते हैं एक ही डिब्बे में बैटे एक ही standard को maintain करे हो कभी नहीं लड़ते बिटा आओ आप से पूछा है पांच का opposite क्या होगा तो आप कहोगा सर एक भी हो सकता है तीन भी हो सकता है तो पांच भी दो भी और चार भी सर तीन का opposite बोलो भाई कितने बच्चों clear है बोलो भाई clear है तो जनरल डाइस में हम किसी का opposite फिक्स नहीं है हम नहीं निकाल सकते कौन किसका opposite है जनरल पासे में बटा रजिया खान और बच्चे हमें जनरल में पता है ये और ये आपस में opposite है ये पडोसी है पडोसी कभी opposite नहीं होगा opposite कभी पडोसी नहीं होगा ये पडोसी है ये दूसरे एक दूसरे के आपस में opposite है ये क्या है आपस में opposite है बोलो भाई ये क्या है आपस में opposite है तरहें पांच का आपोजिट एक तीन और छे में से कोई भी हो सकता अगर यही स्टेंडर्ड डाइस होती तो पांच का आपोजिट दो होता लेकिन जनरल डाइस है जो उसके पीछे लिखा होगा वो सब उसके आपोजिट हो सकते हैं किलियर है? आया? पांच-छेशाल होगा है? आईए, सवाल कराते हैं आपको इसमें समझने से कोई स्थाई नहीं बटा है कोशन देखो अभी सब समझना जागा किर्थी बहुत जल्दी सारे बच्चे जितने किलास में हो अगर सब लोग बोलो हम आपकी महत की किलास में आप आएंगे एक एक किलास में अगर आप सब आ गए आईए, ये डाइस स्टेंडर्ड है क्योंकि पांच और तीन आठ होता है पांच और छे ग्यारा होता है, छे तिन नो, कहीं पर भी साथ नहीं हुआ ठीक है? तो अब तीन का पोजिट स्टेंडर्ड डाइस में क्या होगा? चार होगा? ये कॉंसेट क्लियर होगा सबको? चलो, नेक्स्ट ये हमने समझा था जब हमें डाइस केवल एक पासा दे रखा हो, अभी पूछेंगे जो बच्चे आ होगे, हम अभी बात करेंगे क्लास के बारे में तीन का चार होगा, पांच का दो होगा, वेरी गूट बेटा, एक पोजिशन डाइस की दे रखी हो, अब हम जो कोशन पढ़ने जा रहे हैं, कैसे हुआ भारती, वो डाइस स्टेंडर्ड थी बेटा, ऐसे हुआ, चीक है? अब डाइस की दो अलग-अलग पोजिशन दे रख किया हुआ है, तो दो ये अलग-अलग पोजिशन है, इन दो पोजिशन में कहा रहा है कि केवल दो स्थान दिये, एक नमबर कॉमन हो, इन दोनों में केवल एक नमबर कॉमन हो, वो सवाल कहना चाहता है, आईए, जब दो में एक नमबर कॉमन हो, अगर हम पासे को बनाना च आप बताओ इन दोनों पासे में कौन सा वो नंबर है जो दोनों में कॉमन है पासे में ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों में कॉमन है बिटा दोनों में कॉमन एक ही नंबर आएगा क्योंकि हमने अभी एक ही पड़ा है तीन नंबर कॉमन है बस तीन नंबर कॉमन है तो तीन लि क्लॉक वाइस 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 क्लॉक तो तीन से clockwise जब rotate करो, उस रास्ते में पहला नमबर पढ़ा, तीन के बाद 5, यहाँ पर 5 लिख दिया, फिर 5 के बाद 2 लिख दिया, यह क्या clockwise rotation है, पॉइंट के लिए रहे हैं, घड़ी किते सामें, ऐसी बेटा दूसरे वाले में clockwise, तीन, तीन से clockwise रोटेट करा, 6, 6 के बाद clockwise रोटेट करा, एक, जो नमबर जिसके सामने आएगा, वो उसका अपोजिट होगा, जो नमबर जिसके सामने लिखा होगा, वो अपोजिट होगा, यहनि दो का अपोजिट एक होगा, दो का अपोजिट एक होगा, और एक का अपोजिट दो होगा, पांच का अपोजिट 6 हो और छे का पॉजिट पांच होगा वेरी गुट अब देखो भाया यहां पर पासे में छे नंबर होते हैं चार पांच और छे पांच का पॉजिट छे हो चुका है पांच का छे हो चुका है दो का एक हो चुका है दो का एक हो चुका है बच्चे के तीन और चार तो तीन का पॉ कुछ बच्चों के इनने रट रखा है कि clockwise ऐसा नहीं है आप चाहो तो एंटी क्लॉक्वाइस से भी कोशन सौल कर सकते हो पुनी था तीन नंबर था दोनों में common था एंटी क्लॉक्वाइस तीन से एंटी घड़ी के उल्टी डिरेक्शन में तीन से पहले दो गए फिर पांच एंटी क्लॉक्वाइस जो अगर एक बार clockwise करो तो दूसरा भी clockwise एक rapid करो दूसरा भी एंटी करो इसको वेंटी को तीन से एंटी तीन और एक और छे तीन एक और छे पांच के सामने जो आएगा अपोजिट छे एक का दो दिखो वाज एक का दो यहां पर भी था पांच का छे वहां पर भी था तीन का चार यहां पर भी है दोनों से आंसर सेम आएंगे तो दोनों को सेम रोटेट करना है अगर इसको clockwise कर रहा क्लियर है बेटा कीर्थी दोनों में नंबर कॉमन है बेटा क्लियर है ठीक है जो नंबर कॉमन होगा जो नंबर कॉमन होगा उसका आपोजिट वही नंबर होगा जो पासे में नहीं दिख रहा होगा ये भी एक direct तरीका होता है सीखने का अगर हमसे कभी common number का opposite पूछता है जो number common होता है उसका opposite हमेशा वही होता है जो number पासे में नहीं दिख रहा होता है हमने क्या का? common number 3 था तो 3 का opposite वही होगा जो इन पासों में number नहीं दिख रहा होगा और राकिस इसी नीए फरक पड़ता है यह जन्रल ऊर्स्टेंडर से मतलम नहीं यह आल एंप्लीक पॉइंट की पॉइंटि केलिए प्रशांत यहां तकी बात के लिए दे एक नंबर common होका तो समझ में आगा है इस पर एक दो questions कराते हैं आपको बदाए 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 आपको कर दाए आपको कर दाए बदाए आपको आई देखो यहां पर तीन common है और हमें चार का पूर निकालना तो तीन का पूर्च चार होगा ठीक है डारेक्ट क्योंकि हमें वो नंबर का निकालना था जो इसमें नहीं है तो वो तो हमें पता है common नंबर का पूर्च होता है दो का पूर्च क्या होगा दो का पूर्च निकालना था देखो पडोसी है यह तो कभी तीन आंसर तो कभी नहीं होगा ठीक है देखो यहाँ पर क्या common है पांच पांच से घुमाओ पांच दो और तीन पांच से घुमाओ पांच छे और चार दो का पूर्च छे होगा तीन का पूर्च चार होगा पांच का पूर्च एक होगा पता यह तीन का पूर्च क्या होगा अपोजिट अफ तीन एक का अपोजिट छे होगा बेटा तीन का थोड़ी होगा एक एक दो और चार एक पांच और तीन तीन चार किलियर होगे सबको आई आगे चलते हैं अभी तो हमने दो पासे देखे थे दो पासे उन दो पासे में क्या एक नंबर कॉमन था उन दो पासे में कीरती बटा पता दिया है रिपीट क्यों करवा रही हो एक नंबर कॉमन था अब क्या कह रहा है दो नंबर कामा नो आईए छे दो और पांच दो एक और छे ऐसे नंबर लिखे गए हैं अरे बिटा कुछ भी कर लो यार रिपीट करने वाला सवाल ही नहीं था आप लोग समझो न टाइम की वैल्लू बिटा यह तो सिलेबस खतम नहीं हो पाएगा सुस्ति नहीं चाया उड़ी बाबा शिखा उड़ी बाबा कौन से बाबा उड़ी बाबा आओ यहाँ पर दो नंबर कॉमन है कौन कौन से दो नंबर कॉमन है भी या दो और छे कॉमन है दो और छे कॉमन है जो दो नंबर कॉमेंट होंगे कौन हस रहा है, कुमारी पूझा या तो हस रही है, ठीक है, दो नंबर जो कॉमेंट होगे उनके पाइज छोड़का तीसरा नंबर होगा वो एक दूसरे के अपोजित होगा, हाँ एक गाना सुनाएंगे अपी, डांस भी कर दूँगा आपका ह होगे तो एक का पोजिट पांच होगा यह फिक्स वैल्यू है जिस भी पासे में दो नंबर कॉमन होगे तीसरा उसके अपोजिट अपने यहाँ हो जागा हाँ साहिल अगर एक पासे को क्लॉकवाइज गुमाओगे तो दूसरे को भी क्लॉकवाइज गुमाओगे और वहीं से गुमाओगे जहां से नंबर कॉमन होगा ठीक है आईए हमने कहा कि जो दो नमबर common है उनके इलावा जो नमबर बचेंगे वो आपस में एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे ये बात सबको के लिए लोगई के लिए होगी अब देखो बटा एक का अपोजिट पांच हो चुका है बचा दो और छे तो इस दो और छे का जो अपोजिट होगा वो दो और छे का अपोजिट जो नमबर यहानी तीन और चार में से कुछ भी हो सकता है इसके बारे में सॉलिड इन्फॉर्मेशन नहीं है यानि दो का अपोजिट तीन भी हो सकता है चार भी हो सकता है चे का अपोजिट तीन और चार भी हो सकता है या तीन का अपोजिट दो और छे में से कोई एक हो सकता है चार का अपोजिट भी दो और छे में से एक हो सकता है कित्ते बच्चों के बाद सुझा कि तारा लागा वेरी गूट अब है जैत्पुरा वेरी गूट जब दो नंबर कॉमन होगे तीसरा अपने आप अपोजिट होगा और जो दो नंबर कॉमन थे उनका अपोजिट के बारे में पता नहीं लगा पाएंगे हम लोग ठीक है और य हुआ है बताई हो गया एक का पोजुट थे यह दोनों कॉमन नम्बर है दो का पोजुट क्या होगा एक का पोजुट दोगा अभी तो जो पढाएगे सब कुछ के लिए अभी और कॉशन जो कराने जो जुर तो नहीं है हमने जिता पढाया है अभी इसमें दो टाइप पढाये आपको कोई और कॉशन कराने जो तो नहीं के लिए kann चिक है के लिए है आई अगर एक बार एक नंबर कॉमन था एक बार दो नंबर कॉमन हो जा और एक बार नो नंबर कॉमन कुछ भी कॉमन ना हो बस खतम कर रहे हैं यह एक दो तीन लिखा गया है यह चार पांच छे लिखा हुआ है यही तो एक कोशन हो सकता, इसके लावा कोई और कोशन हो यह नहीं सकता जब कोई भी नंबर कॉमन नहीं होगा, तो आप इसको कैसे सॉल करोगे स्टैंडर्ड डाइस की तरह सॉल करते न एक का पोज़िट छे होगा, तीन का चार होगा, दो का पांच होगा कोई दिक्रत नहीं है बेटा, ठीक है, कुछ कोशन दिखाना चाहता हूँ, आपको जो पेपर में आते हैं, जो इन सारे concept से मतलब ही नहीं उनको कुछ question में ऐसा दिखाना जाते हैं जो हमने पढ़ाया उससे मतलब ही नहीं है वो कभी concept से मतलब जाते हैं वो अलग से आते हैं आईए उनका question के concept से कोई तालुकात नहीं बेटा अब देखो हमने आपको वो पढ़ाया था अभी हमारे mathy class पर आरे बेटा रुख जाओ हमने आपको एक चीज पढ़ाया था अगर आपको याद हो जड़ी बूटी तो जड़ी बूटी solve करते हैं लेकिन इसके लावा हम लो एक और method लगा सकते हैं तो यहां पर तीन का पोझेट निकालना हैं तो एक और दो यहां पर भी है एक और दो यहां पर गड़ाइट तीन का पोझेट पांच लाके स्कूरवारे पर टा हाँ सुस्मा, डूंट वरी ठीक है यह ड़ारेट कर सकते हो तो दो नमबर कॉमन तो तीसरा अपने आप अपोजिट हो गया हम लोग जड़ी बूटी के लावा इस concept को भी यूज़ कर सकते है कोशन को solve करने के लिए ठीक है देखो दो का अपोजिट निकालना है तो यहाँ पर पांच और छे स्वरी दो कब यहाँ पर तीन और छे यहाँ कैसी भी पासे में दो नमबर कॉमन होते है तो तीसरा अपने आप अपॉजिट हो दो का अपोज़न निकालना है ये तीन हो चार है ये भी तीन हो चार है तो दो का अपोजिट क्या हो गए डारेट पांच आ गया तो किसी भी दो नंबर में किसी भी दो डाइस में दो नंबर कॉमनों तीसरा अपने आप अपोजिट हो जाता है एक तो बताया जड़ी बूटी और दूसरा आम ने बताया यह आज के बाद कोई कोशन गलत नहीं होगा आपसे आज़े कुछ कोशन कराना चाहता हूँ मैं आपको डिफरेंट टाइप से कोशन ने दिख रहा है क्या बात है हाँ दीख जाएगा जहां पर लॉजिक काम ही नहीं करता है इलॉजिकल कोशन जो होते हैं यह दोगों कोशन इलॉजिकल है बेटा यह इलॉजिकल कोशन है वो फरजी काम बेटा पुनीता हाँ परीती ठीक है बेटा कोई दिक्कत नहीं हमने क्या का यह इलॉजिकल कोशन है ऐसे कोशन हमने क्या कर करते हैं जो उपर लिखा है कि उपर के सामने वाला पोज़िट होगा दस का पोज़िट बारा था ठीक यह थो का फोज़िट छे होगा और 4 का opposite 8 होगा कब ऐसा कब होगा जब बेटा हमारे पास number fix ना हो जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे लिखे तो इस तो fix number है अब कुछ भी लिख दे कहीं A लिख दे कहीं, B लिख दे कहीं, P लिख दे कहीं के लिए रहे यह कोशन हो हम आपको और दिखा रहे अभी आपको नहीं समुझ में आएगा लेकिन जब एक कोशन आपके सामने आउर आएगा तो ही आप समझ जाएंगे कहानी क्या है और वो कोशन रख दी हमने अब एक कोशन ही आगया कह रहा है कि rainbow में से कौन सा कलर नहीं है इसमें क्या कह रहा है rainbow में से कौन सा कलर नहीं है क्या violet कलर है यह तो करी लोगे यह कॉमने बी कॉमने बी से घुमा देना कर लोगे न बता क्या अंसार को एक नमबर कॉमने बी क्लॉक्वाइस एक आपोजट ई होगा ठीक है तो यह था पूरा चैप्टर डाइस का लक्षमी पता नहीं क्या है कैसा लगा आपको यह चैप्टर अब देखो अब अच्छे एक मैत की बात कर रहे हैं क्या आप सब लोग संडे वाले दिन रातरी के 9 पिम पर खाली है क्या आप लोग संडे वाले दिन रात को 9 बजे खाली है अब हम आपको एक मौका दे रहे हैं बेटा आपके लिए सिर्फ कर रहा हूँ यह काम सिर्फ आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए आप लोगों ने हमसे वह कहा है एक चैप्टर है आपका बार कॉंसेट पूरा चैप्टर पढ़ा दूँगा उसी दिन और इस पर जितने भी प्रीवेस के कोशन्स आए हैं वो पूरे कवर करा दूँगा आपको समझ में आजाएगा मैं कैसी मैद खतरनाख पढ़ाता हूँ चीक है उसी दिन आपको रियलाइज हो जाएगा क्या दूआ दूआ खर सकते हम लोग तो संडे को नौ बजे सेशन बुक किया जए और ये तभी हो पाएगा बेटा पॉसिबल हमेशा अगर आपको मैज पढ़नी होगी आप हमसे हमेशा पढ़ना चाओगे तो इस क्लास पर आपको लाइव आना पढ़ेगा अगर आप इस पर लाइव आओगे भारी संख्या में हर बच्चा पांच पांच दो दो तिन तिन बच्चों को ले कर आएगा अगर company ने देखा कि हमने बच्चे पढ़ा है और आप खता है आपको मेरा concept 100% समझ में आएगा आग लगा देंगे नहीं वो यूटूब पर होगा ये पेट पर नहीं होगा यूटूब पर होगा हाँ ये बताना भूल गया ये यूटूब पर होगा ये जो सेशन होगा वो यूटूब पर होगा तभी तो पेट पर आएगा पहले यूटूब पर होता है तभी पेट पर आता है उसके पेट पर लाएगे तो अगर आप लोगो संडे को रात के 9 बजे संडे यानि पर सो ये पूरा concept पढ़ाएंगे उस पर सवाल भी कराएंगे अगर आप सब मौजूद होंगे आओगे सारे बच्चे हाँ टीचर्स अड्डा पर है टीचर्स अड्डा के यूट्यूब चैनल पर हम आपके टेलिग्राम पर लिंक बगारा भी देंगे टीचर्स अड्डा पर है आओगे तो बताओ अगर जितने जादा संख्या में आओगे उतनी जादा संख्या में मैं इसको लॉंच कर पाऊंगा और फिर जब होगा फिर आप देखना बटा आपकी मैं हर एक बात मानूंगा अगर आप मेरी एक बात मानेंगे यहाँ पर आपको सब को आना है और अपने सारे बंदूओं को लेकर आना है बस आपको एक ही बात मानना है जुब अच्छे हम देखेंगा नुपमा उस दिन सब देखेंगे आप कहोगे तो सब देख लेंगे कोई टेंशन वाली बात नहीं है जहां जहां मैत आएगी क्लास एक से लेकर वो सब आएगा बढ़ा जगया संदीप जो बच्छे टेलीग्राम पर नहीं जुड़ें वो यह टेलीग्राम का लिंक रहा इसको जॉइन कर लो जहां पर आपको क्लास का पीडिएफ मिलेगा और लिंक मिलेगा ठीक है यह मैंने भेज दिया इसको जॉइन कर लो सारे बच्छे प्रियंका आपना टेलीग्राम का लिंक दे दिया है इसको जॉइन कर लो ठीक है एप पर पीडिएफ आज ही अपलोड करेंगा अनुभव अनुभव अब बताओ बच्छे सारे बच्छे संडे केवल संडे को पहला होगा फिर कितने बच्छे फीडबैक दें हमारा साथ दो आप लोग हम आपकी मैठ को श्ट्रॉंग ना कर दें आप बोलना कि सर आपकी वज़य से मुझे मैठ पूरी अच्छे से आती है गरंटी ले रहा हूं बटा कितने बच्छे फीडबैक करेंगा जो आपको छोटे से काम करने होते हैं बस क्लिक करना होता है अहां पर अगर आप लोग आ गए तो कसम मैं कह रहा हूं आपको गैरंटी मेरी आपको डेली एक सेशन दोंगा कॉंसेट का इस सेशन में अगर आपने लगा दी इस सेशन में अगर आपने लगा दी तो उसके बाद सारे कॉंसेट मैं आपको दोंगा डेली फ्री में और चा झाल झाल